हलो फ्रेंड्स, I am मिनाक्षी, आज का वीडियो होने वाला है सिम्ला मेश के ऊपर, मैं आपको दिखाना चाहती हूँ, मेरे जो बगीचे में मैंने लगाया हुआ है सिम्ला मेश का पौधा, जिसको मैंने सीड्स से उगाया है, और वो सीड्स मैंने कहीं से परचेज नहीं किय गरी में जो हम लोगोन सिम्हामेश खरीत के लाते VoYatori में मारकेटसे इसी में से मैंने हुगाया है। एक फों तो इम्हार्फेंज़ाय का पॉध्ध है मुद्ध झिसमें अभी अभी। फ्लावर्फ बर्ट स्टार्ट हो रहे हैं। और मेरे पास और एक फों सिव्मार्फॉक का पॉध़ाय गाई जिसमें अब देख सकते हैं। ऐंसी है फोर फूर्ट्स आये है। कि इसमें थोड़ा सा लिप्स का डिजीज का वैसे इसके लिप्स ऐसे हुए लेकिन इसका ट्रिट्मेंट हमने कर दिया है जिस वैसे अभी ये ठीक तरीके से ग्रोव हुए और एक ठो मेरे पास सिम्ला में इसका पौधा है ये एक ठो पॉट है आप देख सकते हैं पानी का ज इस पर अभी बहुत साज फ्लावर्स आ रहा है इस पर अभी एक ही सिम्ला में इस। कि Poke इसके चलिंट्ध करें मैं आपको लेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी अभी मेरा जो सिम्लामिष का पौधा है वो अल्रेडी ग्रोव होके उस पे फ्लावर्स और फ्रूट्स आ चुके हैं सिम्लामिष के पौधे पे हर फूल जो फल में कनवर्ट हो सके उसकी लिए हमें सबसे पहले इसको फूल सनलाइट में रखना चाहिए जिस वैसे इसके फूल फल में आ सके नहीं तो यह पूल आएंगे लेकिन जड़ जाएंगे इसकी लिए हमें इसको फर्स स्टेप है कि हमें से फुल सॉनलाइट में रखें हैं सेकेंस स्टेफ है आप सिमला मेज के पौधे पे ओवर वाडरिंग ना करें थर्ड स्टेफ हैं आप सिमला पे हाइसी जगा पर रखिए जहां पर हवा का फ्लोव हो सके जिसका बज़े से ऊसके बर्स में और फ्लास्ट फूर्ट में पर्ट हो सके हवा का फ्लो हो ना एसी लिए ज़रूरी है क्योंकि इसमें इस पॉलिने के पॉलिनेशिन हो सके थैंक्स प्रेंट्स आपको अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो like and share कर दीजेगा और मेरी चैनल को subscribe कर दीजेगा और bell icon को प्रेश करना ना भुलेगा थैंक्स प्रेंट्स